अभी हाल ही में आप लोगों ने सुना होगा कि हमारे देश के एक पॉलिटिशियन है, एक राजनेता हैं अरविंद केजरीवाल साहब। उन्होंने नोटों पर किसकी गणेश और देवी लक्ष्मी की फोटो को शामिल करने की अपील की है और प्रधानमंत्री साहब को एक लेटर भी उनके द्वारा लिखा गया है। अभी तक आप लोग देखते होंगे गांधी जी की फोटो भी आप लोगों ने देखी होगी। फिर अभी जो नई सीरीज आई हुई थी उस पर आप लोगों ने 2000 की नोट पर पीछे मंगलयान की तस्वीर भी देखी होगी। और उससे पहले अगर आप लोग जाएं तो एक समय हुआ करता था कि किसान की फोटो भी देखने को मिलती थी, खेती करते हुए ट्रैक्टर की फोटो भी आप लोग देखते थे। तो उसी तरह से आप देखिए महात्मा गांधी की फोटो हटाने की बात नहीं की है इन्होंने, गणेश जी और देवी लक्ष्मी बाई लक्ष्मी की फोटो शामिल करने की बात की है। तो आज हम लोग भारत का जो रुपया है यानी कि जो नोट है, इसका जो डिजाइन है, इस पर बात कर लेंगे और आरबीआई के बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेंगे। और इस तरह के टॉपिक से आप देखते हैं कि परीक्षाओं में आपकी क्वेश्चंस पूछ लेता है, फिर चाहे आप लोग सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हो या स्टेट PCS की या वन डे एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। और देखिए अरविंद केजरीवाल हो या बाकी पार्टियां हो, और अब अरविंद केजरीवाल साहब के द्वारा यहाँ तक कहा जा रहा है कि इनकी फोटो लगाने से, शामिल करने से देश की अर्थव्यवस्था में सुधार होगा, तो मुझे लगता है धन के कुबेर महाराज की फोटो लगाने की बात होनी चाहिए थी। फिलहाल आप सभी जानते हैं कि अरविंद केजरीवाल भी चुनाव लड़ते हैं, उनकी भी राजनीतिक पार्टी है, तो वो भी हिंदुत्ववादी बात करती रहती है विचार बीच बीच में। और 2020 के चुनाव में आपने देखा होगा दिल्ली विधानसभा के चुनाव हो रहे थे, उस समय वो हनुमान चालीसा पढ़ रहे थे, दूसरी तरफ राम की बात हो रही थी। तो मुझे लगा कभी कभी तो लगता है कि ये राम कहीं चुनाव लड़ रहे हैं, कहीं हनुमान चुनाव लड़ रहे हैं। और ये आप देखिए 500 का नोट आप लोगों को देख रहा होगा, ये नया नोट है। और 500 के नोट पर आप देखेंगे लाल किले की तस्वीर आप लोगों को दिख रही होगी, ठीक है। और ये 200 रुपये का नोट है। और आप देखेंगे मध्य प्रदेश में सांची का स्तूप आप लोग देखते हैं ना, उसकी पिक्चर आप लोगों को दिखाई दे रही है। एक और बात बताऊं आपको, इस तरह के क्वेश्चंस भी आजकल कई बार पूछ लेता है कि जो नया 200 रुपये का नोट आया हुआ है उस पर किसकी आकृति बनी हुई है। चार ऑप्शन आपको दे देगा और पूछ लेगा, तो याद रखिए सांची के स्तूप के। और सांची का स्तूप का निर्माण आप सभी को मालूम होना चाहिए कि अशोक के कार्यकाल में हुआ था। फिर आप देखिए 50 का नोट भी नया आया, आया हुआ है और इस पर हम्पी के मंदिर का चित्र बना हुआ है। हम्पी मंदिर कर्नाटक की तुंगभद्रा नदी के किनारे आपको देखने को मिलेगा।
और ये आप देखिए पुराने नोट हैं, ये 500 का और 1000 का तो बंद ही हो चुका है। और ये आप देखिए पहले के नोट पुराने नोट हैं, ये अभी भी चलते हैं, ऐसा बात नहीं है कि चलते ना हो, ठीक है। तो इन्हीं की बात हो रही है। और एक नया 100 का नोट भी आया हुआ है और जिसपे आप देखेंगे कि नए सौ, सौ का नोट भी आया हुआ है और 20 का भी नया नोट आया हुआ है, 10 का भी नया नोट आया हुआ है। और 20 के नए नोट पर आप देखेंगे एलोरा की गुफाओं की तस्वीर है। और 10 के नए नोट पर आप देखेंगे सूर्य मंदिर कोणार्क की तस्वीर आप लोगों को देखने को मिलेगी। फिलहाल हम लोग अपने टॉपिक पर आते हैं और आरबीआई के बारे में बात करते हैं। रिजर्व Bank ऑफ इंडिया हमारी केंद्रीय Bank है, इसे आप लोग बैंकों का Bank भी कहते हैं। इसकी स्थापना 1 अप्रैल 1935 में हुई थी और मुंबई में इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलेगा। हाल ही में एक राजनीतिक दल के प्रमुख ने देश में समृद्धि लाने के लिए केंद्र सरकार को नोटों पर यानी कि मुद्रा पर देवी लक्ष्मी और भगवान गणेश के चित्र को छापने का अनुरोध किया है, अपील की है। और आप देखेंगे कि भारतीय Bank नोटों और सिक्कों की डिजाइन जारी करने में कौन-कौन शामिल होता है, किसके पास से यह अधिकार होता है। भारतीय रिजर्व Bank और केंद्र सरकार Bank नोटों व सिक्कों के डिजाइन और स्वरूप में बदलाव का फैसला करती है। इसमें हमारी आरबीआई भी शामिल रहती है और केंद्र सरकार भी रहती है। currency नोट की डिजाइन में किसी भी बदलाव को भारतीय रिजर्व Bank की केंद्रीय बोर्ड और केंद्र सरकार द्वारा अनुमोदित किया जाना चाहिए। और सिक्कों की डिजाइन में बदलाव करना केंद्र सरकार का विशेष अधिकार है। जो सिक्के आप लोग देखते हैं ना, 5 रुपए के, 10 रुपए के, इन्हीं की बात हो रही है। नोट जारी करने में आरबीआई की भूमिका। भारतीय रिजर्व Bank अधिनियम 1934 और इसी अधिनियम के तहत आरबीआई की स्थापना हुई थी। 1934 की धारा 22 आरबीआई को भारत में Bank नोट जारी करने का एकमात्र अधिकार प्रदान करती है। और आपने देखा होगा कि सरकार इसी से अनुरोध करती है जब अधिक नोट छापने की बात होती है। केंद्रीय Bank आंतरिक रूप से डिजाइन तैयार करता है और जिसे आरबीआई के केंद्रीय बोर्ड के सामने रखा जाता है। धारा 25 में कहा गया है कि Bank नोटों का डिजाइन, स्वरूप और सामग्री ऐसी होनी चाहिए जैसा कि आरबीआई के केंद्रीय बोर्ड द्वारा की गई सिफारिशों पर विचार करने के बाद केंद्र सरकार द्वारा अनुमोदित किया गया हो। आरबीआई की मुद्रा प्रबंधन विभाग के डिप्टी गवर्नर की अध्यक्षता में मुद्रा प्रबंधन के कार्य को प्रशासित करने की जिम्मेदारी है और यदि किसी नो currency नोट का डिजाइन बदलना है तो विभाग डिजाइन पर काम करता है और इसे आरबीआई को प्रस्तुत करता है, जो केंद्र सरकार को इसकी अनुशंसा करता है और सरकार अंतिम मंजूरी देती है। और सिक्कों की ढलाई में केंद्र सरकार की भूमिका क्या है?
तो सिक्का अधिनियम 2011 के अनुसार विभिन्न मूल वर्ग के सिक्कों की रूपरेखा तैयार करने, डिजाइनिंग और ढलाई का की जिम्मेदारी भारत सरकार को है। किसे है? भारत सरकार को है हमारी। भारतीय रिजर्व Bank की भूमिका केंद्र सरकार द्वारा आपूर्ति किए जाने वाले सिक्कों के वितरण करने तक सीमित है और भारतीय रिजर्व Bank से वार्षिक आधार पर प्राप्त होने वाले मांग पत्र के आधार पर ढाले जाने वाले सिक्कों की मात्रा का निर्धारण भारत सरकार करती है और सिक्के की ढलाई भारत सरकार के स्वामित्व वाली चार टकसालों में की जाती है। ये टकसाल आपको मुंबई में देखने को मिलेंगे, हैदराबाद में, कोलकाता में, नोएडा में। ये चार जगह भी आप लोग याद रखिएगा। और भारतीय रिजर्व Bank की मुद्रा प्रबंधन प्रणाली की बात करें तो भारतीय रिजर्व Bank द्वारा केंद्र सरकार तथा अन्य साझेदारों के परामर्श से एक वर्ष में मूल वर्ग बार संभावित आवश्यक Bank नोटों की मात्रा का आकलन किया जाता है और Bank नोटों की आपूर्ति हेतु विभिन्न currency पेंटिंग प्रेसों को मांग पत्र सौंपता है। और भारत सरकार की दो पेंटिंग प्रेस, एक नासिक पश्चिम भारत में और देवास मध्य प्रदेश में आपको देखने को मिलेगी। और भारतीय रिजर्व Bank नोट मुद्रण लिमिटेड की दो अन्य प्रेस इसमें मैसूर है दक्षिण भारत में, सालबोनी ये भा, पूर्वी भारत में देखने को मिलेगी। यानी कि कहने का मतलब है कि चार जगह आपके नोट छपते हैं। संचलन से वापस लिए गए Bank नोटों की जांच की जाती है और जो संचलन के योग्य हैं उन्हें पुनः जारी किया जाता है, जबकि अन्य गंदे कटे फटे को नष्ट कर दिया जाता है ताकि संचलन में Bank के नोटों की गुणवत्ता को बनाए रखा जा सके। और अब तक जारी नोटों के प्रकार देखें, अशोक स्तंभ वाले नोट, स्वतंत्र भारत में पहला Bank नोट उन्नीस सौ उनचास में जारी किया गया था, जो एक रुपये का नोट था। और मौजूदा डिजाइन को जारी रखते हुए एक नए Bank नोटों में किंग जॉर्ज के चित्र की बजाय वाटर मार्क वाले स्थान में सारनाथ के अशोक स्तंभ की लायन कैपिटल के प्रतीक का उपयोग किया गया। और महात्मा गांधी श्रृंखला वाले नोट ये उन्नीस सौ छियानवे में, इस श्रृंखला के सभी नोट Bank नोटों पर अशोक स्तंभ की लायन कैपिटल के प्रतीक के स्थान पर आगे की तरफ महात्मा गांधी का चित्र और जिसे वाटर मार्क वाले स्थान के बाईं ओर रख रखा गया था। और इन Bank नोटों में महात्मा गांधी वाटर मार्क के साथ साथ महात्मा गांधी का चित्र भी है। और महात्मा गांधी वाले नोट 2005, ये आप देखेंगे महात्मा गांधी सीरीज 2005 के तहत 10, 20, 50, 100 और 500 और 1000 रुपए के नोट जारी किए गए थे। और इन नोटों में उन्नीस सौ छियानवे की महात्मा गांधी सीरीज की तुलना में कुछ अतिरिक्त और नई सुरक्षा संबंधी विशेषताएं हैं। इस श्रृंखला में 500 और 1000 रुपए के नोटों को 8 नवंबर 2016 में की मध्यरात्रि के बाद वापस ले लिया गया था। और महात्मा गांधी की नई श्रृंखला वाले नोट, ये आप देखेंगे कि नोट देश की सांस्कृतिक विरासत और वैज्ञानिक उपलब्धियों को उजागर करते हैं और छोटे आकार के होने के कारण ये नोट वॉलेट के लिए अधिक अनुकूल है और इनके खराब होने की संभावना भी कम है। इन नोटों का रंग साफ और स्पष्ट है, जो अभी आपने देखा है नई श्रृंखला इनकी आई हुई है। फिर चाहे आप देखिए दो हज़ार का हो, पाँच सौ का हो, सौ का हो, दो सौ का हो, पचास का हो, बीस का हो, या फिर आप देख रहे हैं कि दस का भी नया आया हुआ है। तो जो दस, दस रुपये का, एक बार और सुन लीजिए, दस रुपये का नोट आया हुआ है, उस पर सूर्य मंदिर कोणार्क की तस्वीर देखने को मिलेगी। बीस रुपये की नई नोट पर आप देखेंगे एलोरा की गुफाएं देखने को मिलेगी तस्वीर। पचास रुपये की नई नोट पर हम्पी मंदिर का चित्र है और दो हज़ार रुपये की नई नोट पर मंगलयान की तस्वीर देखने को मिलेगी। पाँच सौ की नई नोट पर आपको लाल किले की तस्वीर देखने को मिलेगी और दो सौ रुपये की नोट पर आप लोगों को सांची का स्तूप देखने को मिलेगा। ये भी याद रखिएगा आप लोग, ठीक है। और इस तरह के टॉपिक के बारे में एक सामान्य जानकारी देखते रहा करिएगा, कब कहाँ से क्वेश्चंस किस तरह के पूछ लें, ये कह पाना बड़ा मुश्किल रहता है। और आप सभी देखते हैं क्वेश्चंस तो वहीं से पूछे जाते हैं जो चर्चा में रहता है, जो टॉपिक काफ़ी हाईलाइट में रहता है। और फिलहाल आप देखिए गुजरात और हिमाचल प्रदेश में चुनाव भी है, तो अरविंद केजरीवाल भी अपना काम कर रहे हैं और पार्टियां भी अपना काम कर रही हैं।